नमस्कार मित्रों, मैं Vipul Garg आज आपके सामने एक नए विषय के साथ कि आने वाले दो तीन महीने कैसे होंगे, एक टेलीकास्ट, एक दृष्टि गणना, ये नवभारत टाइम्स की न्यूज़ है, मुझे लगी मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। मीन राशि में छः महीने रहेंगे मंगल, जाने कैसा रहेगा देश और दुनिया पर प्रभाव। 2020 में मंगल का मीन में आना इसलिए है बेहद खास। पुराणों में मंगल को भूमिपुत्र कहा जाता है, इसीलिए इसका नाम भौम भी है। इनकी शक्ति और प्रभाव के कारण इनको ग्रहों में सेनापति का स्थान प्राप्त है। यह सामान्यतः राशि में 45 दिन तक गोचर करते हैं, लेकिन हर ढाई वर्ष की अवधि के बाद यह वक्री होकर किसी राशि में पाँच से छः महीने तक रुकते हैं। ऐसी स्थिति में अन्य दो बड़े ग्रह शनि और गुरु भी यदि आपस में साथ हों या वक्री गति से उल्टी चाल चल रहे हों तो भी भूकंप, महामारी और असामान्य वर्षा से जन की हानि होती है, ऐसा मेदिनी ज्योतिष के ग्रंथों में कहा गया है। मंगल के मीन में आने का यह है मतलब। संयोग की यह है कि इस वर्ष मंगल जल तत्व की राशि में मीन में 18 जून को प्रवेश करेंगे, यानी कल से, तथा मीन राशि में ही वक्री होकर यहाँ 23 दिसंबर तक रहेंगे। मीन चूंकि जल तत्व की राशि है तो यहाँ रहकर मंगल अच्छी वर्षा से किसानों को कृषि संबंधी कार्यों में सहायक रहेंगे। 18 जून से मीन राशि में आ रहे मंगल भारत में दक्षिण पश्चिम मानसून में तेजी लाएंगे। विशेष रूप से पूर्वी उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और बिहार में 18 जून के बाद अच्छी वर्षा होगी। प्राकृतिक आपदा से जन धन की हानि, ये तीसरी पॉइंट है। मीन राशि में मंगल पर मकर राशि में गोचर कर रहे गोचर कर रहे शनि की तीसरी दृष्टि रहेगी, जिसे बहुत ही घातक माना जाता है। इसके प्रभाव से भूकंप और बाढ़ से 18 जून से 17 अगस्त तक के बीच जन धन की हानि का योग बना रहेगा। इस दौरान विस्फोटक घटनाओं की भी आशंका है। 17 अगस्त से 4 अक्टूबर के बीच कुछ समय के लिए मंगल मीन राशि को छोड़कर मेष राशि में गोचर करेंगे। इस समय के दौरान कोरोना महामारी और अन्य प्राकृतिक आपदाओं से कुछ राहत मिलेगी, लेकिन वर्तमान में 18 जून से 17 अगस्त के बीच मंगल के जल तत्व की राशि मीन में होकर शनि की दृष्टि से पीड़ित होने के कारण उत्तर भारत में भूकंपन और बाढ़ से भय का वातावरण रहेगा। मंगल के मीन में आने का यह होगा परिणाम। 5 जुलाई की पूर्णिमा और के अमावस के आसपास भारी वर्षा से दिल्ली, एनसीआर, पंजाब, हिमाचल, मुंबई, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जनजीवन अस्त व्यस्त होगा। 3 अगस्त की पूर्णिमा के आसपास भी भारी वर्षा होगी, जिससे मध्य और पश्चिम भारतवर्ष प्रभावित होगा।
जुलाई और अगस्त में सामान्य से अधिक वर्षा से धान की बुआई अच्छी होगी तथा पशुपालकों के लिए चारा पर्याप्त मात्रा में रहेगा। मीन राशि में मत्स्य पालन से संबंधित है, ऐसे में इस क्षेत्र में अगले छह महीने में तेज़ी से उन्नति होगी। यहाँ मंगल। मिथुन राशि में सूर्य के राहु से पीड़ित होने से पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश में असामान्य वर्षा से जुलाई और अगस्त में जनता को कष्टदायी होगा। अमेरिका के कैलिफ़ोर्निया में 21 जून से 17 अगस्त के बीच भूकंप का खतरा रहेगा तथा इस संबंध इस समय अवधि में अमेरिका के पूर्वी तट पर दो बड़े समुद्री तूफ़ान तबाही मचा सकते हैं, जिनकी भविष्यवाणी पहले भी हमने सुनी है अमेरिका में कि तबाही आने वाली है और उसके सिम्टम्स अभी भी दिख रहे हैं। छठा है, अर्थव्यवस्था में आएगी मंदी, इनकी बढ़ेगी कीमत। मंगल को भूमि कारक और भूमिपुत्र कहा गया है। इस कारण से मीन राशि के मंगल पर शनि की दृष्टि से मकान मालिकों और किराएदारों के बीच अगले छह महीने में तेज़ी से विवाद बढ़ेंगे और ज़मीन जायदाद की कीमतें बढ़ेंगी। अर्थव्यवस्था में अभी मंदी का रहेगा तथा शेयर बाज़ार में 18 जून को मीन मंगल के गोचर के बाद तेज से गिरावट आएगी। सूर्य राहु से पीड़ित होने के कारण सोने और अनाजों की कीमतें अगले तीस जून तीस दिनों में वृद्धि होगी। सोने और अनाजों की कीमत में वृद्धि होने की वो है संभावना। ये जो भविष्यवाणी थी ज्योतिषाचार्य सचिन मल्होत्रा, ये इनकी भविष्यवाणी, इनका हम धन्यवाद करते हैं ये भविष्यवाणी करने के लिए। तो दोस्तों ये आज की न्यूज़ थी, आपको अच्छी पसंद आई होगी।